एक बार फिर से सुवगत है टेक एक्सपर्ट में तोस्तो आज कल आपने इलेक्रिक बाइक, इलेक्रिक स्कूटर, कुछ फ्यूचर बाइक और आपने कई तरह की ओटोमेटिक मोटर साइकल देखी होगी पर उन मोटर साइकलों की कीमत काफी होती है तोस्तो आप लोगों ने एक जिस वाइक बार बात करने वाला है एक एक देखें दोस्तों एक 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 एंक्राइक बाइक है जो भी छैन के तो बायक में बेटने वाले शक्सें बड़ा देगी साथ-साथ, रोड़, की विजान बड़ा देगी तो चलिए शुरुआत करते हैं पावर और स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो इस स्कूटर में दो बेटरी दी गई है और इस बैक को 48 वल्टेज और 2.4 kWh की राज बेटरी और 1.2 kWh की स्मौल लिथियम आयन बेटरी दी गई है जो कि 3 kWh यान चार हुर्स पावर की मोटर को पावर द 48 Nm का टोर्क जनरेट करती है रेंज की बात की जाए तो इस स्कूटर की रेंज 150 km है यानि कि इस स्कूटर को आप एक बाल फुल चार्ज करके 150 km तक चलाया जा सकता है इस बैक में 3 तरह के ड्राइविंग मोट देगा है जैसा कि इको, नोर्मल और स्पोर्स तीनों तरह से आप इस बैक को चला सकते हो चार्जिंग समय की बात की जाए तो इस इस स्कूर की बेटरी को अगर आप बोर्ट से चार्ज करगे तो ये बाइक 3 से 6 गंटे में चार्ज हो जाता है और अगर आप ऑफ बोर्ट चार्ज करगे तो ये बाइक सिर्फ 10 गंटे में फुल बात करें डाइमेंशन की तो इस बाइक की नमबाई 156 cm, 14-64 cm और उच आइवन 20 cm दी गई है वेट की बात करें तो इस बाइक का वेट विथाउट बेर्टरी एंड चार्जर के 37 kg है लोडिंग केपिसरी के बात करें तो ये बाइक 120 kg का मेक्जिमम वर्जन उठा सकती है बात क करें ब्रेकिंग सिस्टम की तो इसमें आगे और पीछे दोनों टायर में डिस्क ब्रेक दिया गया है दोस्तों कनेक्टिविटी एन इसमान फॉक्षन की बात करतें इसमें वाइफाई प्लूटूथ 4G GPS और USB पॉर्ट मिलता है डिस्प्ले की बात करतें इस बाइक में साथ इसकी TFT टाजिस्किन डिस्प्ले मिकती है जो ऑटोमेटिक फॉल्डेबल और वाटर्प्रूफ है फ्यूचर की बात की जाया तो इसमें डिजिटर स्पीडोमिटर फोन पेरिंग सिस्टम और साथ में म्यूजिक सुनने के लिए म्यूजिक स्ट्रीमिंग भी दिया गया है दूसर इस बाइक की खास बात जो है वो अभी तक किसी भी बाइक में वो सिस्टम नहीं दी गई है वो सिस्टम यह है कि इस बाइक में फ्रंट में केमरा लगा हुआ है जासे आप लाइव वीडियो रेकर्डिंग भी कर सकते हो दूसर इस बाइक में म्यूजिक सुनने के ल लेडी लाइट और पीछे लेडी लाइट के साथ साथ ब्रेक लाइट भी दी गई है तो दोस्तों आपको ये श्कूटर कैसी लगे में कमेंट करकर जरूर बता है